प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के भीलवाड़ा में भगवान देवनारायण के अवतरण की 1111वीं जयंती पर आयोजित कार्यक्रम को किया संबोधित। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पंडित जसराज की तिरानवेवीं जयंती पर की कई घोषणाएं। पंडित जसराज के गांव पीली मंदौरी में नया पुस्तकालय खोलने की घोषणा। हिसार के लाला लाजपत राय पशु चिकित्सा एवं विज्ञान विश्वविद्यालय के दूसरे दीक्षांत समारोह में राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने की शिरकत, मेधावी छात्र छात्राओं को किया पुरस्कृत। और प्रदेश के कृषि व किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल ने कहा कि सरसों की 5 फरवरी से होने वाली गिरदावरी के दौरान पाले से बर्बाद हुई फसल का भी किया जाएगा आंकलन। नमस्कार, मैं हूं भूपेंद्र सिंह मलिक। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज राजस्थान के भीलवाड़ा में भगवान श्री देवनारायण जी के 111वें अवतार महाउत्सव के मौके पर करवाए गए एक कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत की। उन्होंने इस अवसर पर मालासेरी डोंगरी मंदिर में जाकर मत्था टेका और पूजा अर्चना की। अपने संबोधन में प्रधानमंत्री ने कहा कि इससे पहले कोई भी प्रधानमंत्री यहां नहीं आया, लेकिन ये एक आम नागरिक की तरह यहां भगवान देव नारायण जी का आशीर्वाद लेने के लिए आए हैं।
भाव से आप ही की तरह एक यात्री के रूप में आशीर्वाद लेने आया हूं। अभी मुझे यज्ञशाला में पूर्णाहुति देने का भी सौभाग्य मिला।
प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारे समाज की शक्ति के कारण भारत सारी दुनिया में अजर और अमर है और इस शक्ति व प्रेरणा के कारण ही भारत अपने शानदार भविष्य की नींव रखने जा रहा है। उन्होंने कहा कि वे भारत की तरक्की के लिए हर एक व्यक्ति के प्रयासों की प्रशंसा करते हैं।
के साथ खुद को ढाल नहीं पाई। भारत को भी भौगोलिक, सांस्कृतिक, सामाजिक और वैचारिक रूप से तोड़ने के बहुत प्रयास हुए, लेकिन भारत को कोई भी ताकत समाप्त नहीं कर पाई।
बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री के इस दौरे के अवसर पर मालासेरी के विकास के लिए कई प्रस्ताव तैयार किए गए हैं। इस दौरे से मालासेरी के विकास के लिए लोगों ने काफ़ी उम्मीद जताई है। इस अवसर पर देश के विभिन्न स्थानों से लोग भगवान श्री देवनारायण के दर्शनों के लिए पहुंचे और उन्होंने प्रधानमंत्री का संबोधन सुना। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने आज संगीत मार्तंड पंडित जसराज की तिरानवेवीं जयंती पर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए पंडित जसराज जी के फतेहाबाद जिले के गांव पीली मंदौरी के दोनों प्रवेश द्वारों को पंडित जसराज स्वागत द्वार बनाए जाने की घोषणा की। इसके अलावा गांव में पुस्तकालय के नए भवन का निर्माण तथा पंचकुला में स्थापित ऑक्सीवन का नाम पंडित जसराज ऑक्सीवन रखने की भी घोषणा की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने अपने ऐच्छिक कोष से पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन को 21 लाख रुपए देने की घोषणा की।
एक संकेत, सांकेतिक कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए, अपने एक सहयोग के नाते से 21 लाख रुपए का अनाउंसमेंट करता हूं, इस फाउंडेशन में मैं दूंगा। और जहां तक पंडित जसराज जी के जन्म स्थान का विषय, क्योंकि उस जन्म स्थान को भी याद रखना चाहिए, भूलना नहीं चाहिए, तो पीली बंदोरी गांव में भी बहुत से कामों की आवश्यकता है, ऐसा मैंने पता कराया है, बात भी हुई है। तो उसके अंदर विषय यह है कि वहां पर एक गांव की तरफ दो प्रवेश द्वार हैं, तो उन दो प्रवेश द्वारों को पंडित जसराम जसराज जी के नाम से वो प्रवेश द्वार बनवाए जाएंगे, ताकि उस गांव में जाने आने वालों को पता लगे कि पंडित जसराज जी की ये जो स्थान है इस प्रकार से।
मुख्यमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि पंडित जसराज जी ने राज्य का गौरव बढ़ाया है और उनकी विरासत को आगे बढ़ाने के लिए राज्य सरकार ने पंडित जसराज के गांव पीली बंदौरी के विकास की रूपरेखा तैयार की है। उन्होंने कहा कि हरियाणा में जन्मे पंडित जसराज जी को महान भारतीय शास्त्रीय गायकों में से एक माना जाता है।
आवश्यकता है तो हमको मल्टीपल तरीके से इन चीज़ों को आगे बढ़ाना होगा। तो इस नाते से मेरी अपेक्षा पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन से भी यही है, देश में क्या करें, दुनिया में क्या करें, क्योंकि दुनिया में भी ऐसा नहीं कि आवश्यकता नहीं है, सब जगह आवश्यकता है। इवन पंडित जसराज जी ने भी जो उनके जीवन में उल्लेखनीय एक बात जो आती है कि उन्होंने एक बहुत अनूठी उपलब्धि जो की 8 जनवरी 2012 को आठ जनवरी 2012 को उन्होंने अंटार्कटिका, जो दक्षिण ध्रुव है एकदम बर्फीला ध्रुव, वहां पर जाकर सी सिपरेट नामक क्रूज पर अपनी प्रस्तुति दी थी।
हिसार के लाला लाजपत राय पशु चिकित्सा एवं विज्ञान विश्वविद्यालय में आज दूसरे दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय उपस्थित रहे। राज्यपाल ने विश्वविद्यालय के उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को उपाधियां प्रदान की और मेधावी छात्र छात्राओं को पुरस्कृत भी किया। कार्यक्रम में बतौर विशिष्ट अतिथि विश्वविद्यालय के छात्र रहे केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान, हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल और स्थानीय निकाय मंत्री कमल गुप्ता भी उपस्थित रहे। हरियाणा के राज्यपाल ने doctor VP Dikshit gold medal award doctor Preeti को दिया। बेस्ट टीचर का अवार्ड सोनिया सिंधु और डीएस दलाल को मिला। वहीं नरेश जिंदल को best researcher, doctor Asha Rani, Santlal, Gaurav Rewari और सुल्तान सिंह को बेस्ट वर्कर अवार्ड दिया गया। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने कहा कि दीक्षांत समारोह में कुल 24 पदक दिए गए हैं, जिनमें से महिलाओं को 11 पदक दिए गए। लड़कियों का हर क्षेत्र में आगे आने से देश की तरक्की होती है। बेटियों को परिवार व समाज की ओर से अधिक सम्मान देना चाहिए।
अलग चीज़ है। लेकिन आपके मन में डिग्री मिल गया मुझे, अच्छे मार्क्स आ गए, डिस्टिंग्विश में आ गया, मुझे नौकरी मिल जाएगा, मैं नौकरी नौकरी के लिए ढूंढूंगा, नौकरी के लिए ढूंढूंगा। हर व्यक्ति सोचता है, लाखों लोग, हजारों लोग विद्यार्थी यूनिवर्सिटी से आ गए, आने के बाद उसके मन में रहता है नौकरी नौकरी नौकरी। मैं आप सब लोगों से विनती करने के लिए आया हूँ, आप केवल नौकरी ढूंढने वाले नहीं होना चाहिए, नौकरी देने वाले होना चाहिए।
इस वर्ष केंद्र सरकार 10 लाख नौकरियां देगी। आजाद भारत के इतिहास में पहली बार ऐसा होगा कि केंद्र में कोई भी वैकेंसी खाली नहीं होगी। पिछले तीन से चार महीने के अंदर सवा दो लाख वैकेंसी फिलअप हो चुकी और ये सब जगह आपके मीडिया के माध्यम से बताया जाता है कितनी है। और अगले आठ नौ महीने में हमारा टारगेट है कि बची हुई करीब पौने आठ लाख जॉब्स दी जाएंगी।
पिछले 10-12 साल से हर साल देश में सर्वश्रेष्ठ भाव हम किसानों को देते रहते हैं। सर्वश्रेष्ठ हमारी पेमेंट है, कोई पेमेंट पेंडिंग नहीं छोड़ते और घाटे के बावजूद जो है हमने रेट बढ़ाया है। एक प्रदेश को छोड़ करके देश में आज भी हमारा भाव सबसे ज़्यादा है।
प्रदेश के कृषि व किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल ने कहा है कि सरसों की 5 फरवरी से होने वाली गिरदावरी के दौरान पाले से बर्बाद हुई फसल का भी आंकलन किया जाएगा। बीमे वाले किसानों की क्रॉप कटिंग में जितनी उपज कम आएगी उससे बीमा कंपनियों से मुआवजा दिलाया जाएगा।
सरसों की गिरदावरी के जो पाँच तारीख से रेगुलर गिरदावरी है, उसी के अंदर खराबा दिखाने के आदेश मुख्यमंत्री जी ने पटवारियों को, तहसीलदार को बोल दिया है और जो भी खराबा होगा उसको उसमें आकलन हो जाएगा। किसान भाइयों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और जो बीमा वाले किसान हैं उसका जो क्रॉप कटिंग होगी उसमें उपज कम आएगी, उस हिसाब से उनको बीमा से पैसा दिलवा दिया जाएगा।
कृषि मंत्री ने पाले से बर्बाद हुई फसलों को लेकर कहा कि फसलों में जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई सरकार करेगी। उन्होंने कहा कि बागवानी में हुए नुकसान के लिए जल्द ही पोर्टल खोला जाएगा, जिस पर सभी किसान बीमा करवाकर उस योजना का लाभ ले सकते हैं।
और आने वाले समय में जो बीमा योजना हमने प्रदेश से तीस हज़ार रुपये और चालीस हज़ार रुपये की सहायता देने की लागू की है, सब किसान भाइयों से प्रार्थना है कि बागवानी का भी बीमा कराना शुरू करें। मेरे लिए सारा हरियाणा बराबर है और पैसा जब भेज दिया जाता है तो वहाँ के जनप्रतिनिधि, वहाँ के चुने हुए नुमाइंदे, उनकी जिम्मेदारी आ जाती है कि उस पैसे को जनता तक बंटवाया जाए। सरकार द्वारा भेजा हुआ पैसा भी अगर वो नहीं बंटवा सकते तो उनको सत्ता में या पद पर रहने का अधिकार नहीं है।
यमुनानगर में पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश व मुख्य संरक्षक हरियाणा राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण न्यायमूर्ति रविशंकर झा ने हरियाणा के पंद्रहवें वैकल्पिक विवाद समाधान भवन का उद्घाटन किया। इस अवसर पर न्यायमूर्ति ऑगस्टाइन जॉर्ज मसीह, न्यायाधीश पंजाब एवं हरियाणा न्यायालय तथा कार्यकारी अध्यक्ष हरियाणा राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण न्यायमूर्ति महावीर सिंह सिंधु व प्रशासनिक न्यायाधीश सत्र डिवीजन यमुनानगर भी मौजूद रहे। अपने संबोधन के दौरान न्यायमूर्ति रविशंकर झा, मुख्य न्यायाधीश पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय ने अदालतों के बोझ को कम करने में एडीआर तंत्र के महत्व के बारे में जानकारी दी।
Feeling once you develop this vision, you will yourself see that things are resolved. We have feel we are educated and therefore we feel that we are people who know the law, we get a case decided or mediated here, without quite knowing that in the villages, illiterate people are even today, in spite of so many legal provisions and courts, resolving disputes through panchayat and mediation.
उद्घाटन समारोह में जिला एवं सत्र न्यायाधीश यमुनानगर शालिनी सिंह नागपाल, जिला न्यायाधीश एवं सदस्य सुभाष महला, हरियाणा राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के आरसी डिमरी, चंडीगढ़ के पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय से डॉक्टर कविता कंबोज, संयुक्त सदस्य सचिव हालसा तथा दुष्यंत चौधरी सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकरण, पवन कुमार पुनिया अध्यक्ष बार एसोसिएशन यमुनानगर और विदुर अत्री बार अध्यक्ष उपमंडल बिलासपुर सहित बार के अन्य सदस्य भी उपस्थित थे।
Of Honorable Patron-in-Chief and the Executive Chairman, HALSA. This ADR Center is a remarkable addition to the infrastructure provided by HALSA in Haryana in tune with the advancement in technology and engineering. Apart from releasing the strain of infrastructural limitation, the center will help in fulfilling the object of access to justice for all, the motto of HALSA.
Country, right from the subordinate judiciary to the highest Supreme Court, are facing, despite all the efforts and all the hard work done by honorable judges day in and day out. With this ADR center in the district Yamunanagar, I am sure we'll be able to bring, the, uh, bring down this pendency and citizens will be able to get a speedy justice, and it will reduce a burden on the judiciary to a considerable extent.
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने नई दिल्ली में विश्व की पहली इंट्रानोजल वैक्सीन लॉन्च की है। इस अवसर पर उनके साथ विज्ञान एवं टेक्नोलॉजी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह भी मौजूद रहे। इंट्रानोजल वैक्सीन एक स्वदेशी वैक्सीन है और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत का ये सबसे बड़ा उदाहरण है।
आत्मनिर्भर भारत का एक महत्वपूर्ण पहलू है। हमने ये इतिहास तो देखा है कि वैक्सीन का रिसर्च होने के बाद 10 साल के बाद इंडिया में वैक्सीन आए और इंडिया में वैक्सीन लगे, लेकिन मोदी गवर्नमेंट ने ये इतिहास बदला है। जब ऐसे कोई पेंडेमिक की सिचुएशंस में इंडिया ही वैक्सीन रिसर्च कर ले और इंडिया ही वैक्सीन एडमिनिस्टर कर ले, ये हिंदुस्तान के इतिहास में कोविड क्राइसिस के दरमियान पहली बार आप सब लोगों के एफर्ट से, प्रयास से ये संभव हुआ है।
केंद्रीय विज्ञान व टेक्नोलॉजी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने भी इस अवसर पर कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत ने मात्र दो वर्षों में चार स्वदेशी टीके विकसित किए हैं। उन्होंने कहा कि बायोटेक्नोलॉजी विभाग द्वारा कोवैक्सीन के उत्पादन में तेजी लाई गई है और भविष्य में टीकों के सुचारू विकास के लिए ज़रूरत अनुसार बुनियादी ढांचा तैयार किया गया है। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने अवगत कराया कि मिशन कोविड सुरक्षा के अंतर्गत भारत बायोटेक द्वारा कोवैक्सीन के लिए उत्पादन सुविधाओं में विस्तार के लिए भी सहायता दी गई है। समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।